ओम शान्ति, 21 सेप्टेंबर 2021, बाबा के महावाक्य, मीठे बच्चे, नामरूप से न्यारी कोई भी चीज नहीं होती, आत्मा व पर्मात्मा को भी नामरूप से न्यारा नहीं कहेंगे, उसमें भी अविनाशी पाठ नूंधा हुआ है, प्रश्न, शिव बाबा को भोला नाथ कहकर याद करते हैं, उसे भोला क्यों कहां है, उत्तर क्योंकि बाप ही अहिल्याओं, गणिकाओं, खुबजाओं का उद्धार करते हैं, उन्हें विश्व की राज्जाई का वर्सा दे देते हैं, मनुष्य तो बाप के लिए कह देते, दुख भी वो देता, सुख भी वो देता, परन्तु बाबा कहते हैं, मैं तो तुम बच्चों के लिए सुख का राज्य स्थापन करता हूं, मुझे दुख हरता, सुख करता कहां गया है, विचार करो कि मैं बाप अपने बच्चों को दुख कैसे दे सकता हूं, गीत, दूर देश का रहने वाला, ओम शांती, रूहानी बच्चों ने गीत सुना, अर्थात, रूहों ने इस शरीर की कान रूपी कर्मेंद्रिय द्वारा गीत सुना, दूर देश से मुसाफिर आया है, तुम सब मुसाफिर हो न, जो सब मनुष्य मात्र आत्माएं हैं, वह सभी मुसाफिर है, आत्माउं का कोई भी घर नहीं है, आत्मा है निराकार, निराकारी दुनिया में रहने वाली निराकारी आत्माएं हैं, उसको कहां जाता है निराकारी आत्मों का घर, देश वा लोक। इसको जीव आत्मों का देश कहां जाता है। वह है आत्मों का देश फिर जब आत्माई यहां आकर शरीर में प्रवेश करती हैं तो निराकार से साकार बन जाती हैं। ऐसे नहीं कि आत्मा का कोई रूप नहीं है, रूप भी जरूर है, नाम भी है. इतनी छोटी आत्मा कितना पाट बजाती है इस शरीर द्वारा? हर एक आत्मा में पाट बजाने का कितना रिकॉर्ड भरा हुआ है, रिकॉर्ड एक बार भर जाता है, फिर कितना भी रिपीट करो, वही चलेगा. वैसे आत्मा इस शरीर के अंदर रिकॉर्ड है, उसमें 84 जन्मों का सारा पाट भरा हुआ है, जैसे आत्मा निराकार है, वैसे बाप भी निराकार है, कहां कहां शास्त्रों में लिख दिया है, वह नाम रूप से न्यारा है, परन्तु नाम रूप से न्यारी कोई वस्तु होती नहीं, आकाश भी पोलार है, नाम रूप तो है न, बिगर नाम के कोई भी चीज होती नहीं, मनुष्य समझते हैं, परम्पिता नाम रूप से न्यारा है, अगर नाम नहीं, तो रूप भी नहीं, देश भी नहीं, फिर तो कुछ भी नहीं हो सकता, बुलाते भी हैं, दूर देश का रहने वाला परम्पिता परमात्मा, अब दूर देश में आत्मई रहती हैं, यह साकार देश है, इसमें दो का राज्य चलता है, रामराज्य और रावनराज्य आधा कल्प है रामराज्य आधा कल्प है रावनराज्य यह बच्चुम को समझाया गया है कि सत्युक से इश्वर्य राज्य शुरू होता है रामराज्य स्थापन करने वाला परंपिता परमात्मा है वह कभी रावनराज्य स्थापन करना सके बाप बच्चों के लिए कभी दुख का राज्य थोड़े यी बनाएंगे कहते हैं इश्वर ही दुख सुख देते हैं बाप कहते हैं मैं बच्चों को दुख कैसे दे सकता हूँ मेरा नाम ही है दुख हरता सुख करता यह तो मनुश्यों की भोल है, इश्वर कभी दुख नहीं देंगे, इस समय है ही दुखधाम, आधा कल्प रावन राज्य में दुख ही मिलता है, सुख की रत्ती नहीं, सुखधाम में कभी दुख होता नहीं, बाप स्वर्ग का रच्छेता है, अभी तुम हो संगम पर, इनको नई दुनिया तो कोई भी नहीं कहेंगे, नई दुनिया का नाम ही है स्वर्ग, वही फिर पुरानी दुनिया बनती है, नई चीज जब पुरानी खराब दिखाई पड़ती है, तो पुरानी चीज को खलास किया जाता है, मनुष्य, विश, विकारों को ही सुख समझते हैं, गाया भी जाता है, अमरत छोड विश काहे को खाए, गरंथ में गुरुनानक के भी अक्षर है, अशंक चोर बाप की महिमाग आते हैं, आप जु आकर करेंगे उससे भला ही होगा, नहीं तो रावन राज्य में मनुष्य बूरा काम ही करेंगे, बाप ही आकर मूत पलिती कपड़े दोते हैं, गरंथ में बहुत लिखा हुआ है, सिंधी लोग गरंथ रखते हैं, अब यह तो कोई सिख धरम वाले हैं नहीं, यह तो हैं आदी सनातन देवी देवता धरम के, सिखों का है गुरु नानक, उनको दाड़ी बाल थे, तो सब सिखों को दाड़ी बाल होने चाइए, आज कल तो दाड़ी रखते नहीं, बहुत फैशनबल बन गए हैं, नहीं तो फॉलो करना चाइए न, हम गुरु नानक के followers हैं तो गुरु नानक को follow करना चाहिए न यह तो बच्चों को अभी पता पड़ा है कि गुरु नानक को 500 वरश हुए फिर कब आएंगे तुम जट बताएंगे कोई से भी पूछो यह तो बताओ कि गुरु नानक कब आएंगे तो कहेंगे उनकी आत्मा जोती जोत समा गई आएंगे फिर कैसे तुम कहेंगे आज से 4500 वरश बाद गुरु नानक फिर आएंगे तुमहारी बुद्धी में सारे वर्ल्द के हिस्ट्री जोग्रुफी चकर लगाती रहती है बुद्ध क्राइस्ट आदी सब के लिए कहेंगे इस समय तमु प्रधान है कब्र दहकिल है इनको कयामत का समय कहा जाता है सब मनुष्य मात्र जैसे मरे पड़े हैं सबकी जोत जैसे बुझी हुई है बाप आते हैं सबको जगाने बच्चे जो कामचता पर बैठ भस्म हो गए हैं उन्हों को अम्रत वर्षा से जगाकर साथ ले जाएंगे माया ने कामचता पर बिठाए कब्र दाखिल कर दिया है सो गए हैं अब बाप अम्रत चकाते पिलाते हैं अम्रत सर नाम इसलिए रखा है बाप आकर अम्रत चकाते हैं अब कहां गियान अम्रत कहां पानी की बात सिख लोगों का बड़ा दिन होता है तो बड़ी धूम धाम से तालाब को साफ करते ही, मिट्टी निकालते ही, इसलिए नाम ही रखा है अमरत सर। अमरत का तालाब, अब गुरु नानक साहिब तो कोई ग्यान सागर है नहीं, उसने भी बाप की महिमा की है, खुद कहते ही, एक उमकार सतनाम वह सदैव सच बोलने वाला है, सत्यन नाराण की कथा है न, सिंधु वर्ष्ति लोग बाहर जाते ही, तो सत्यन नाराण की कथा कराते ही, समझते ही, सत्यन नाराण की कथा से सेफ्टी से पार होज़ शाएंगे, अमर कथा तीजरी की कथा कितनी भक्ती मार्ग में कथाए सुनते आए हैं कहते हैं शंकर ने पार्वती को कथा सुनाई वह तो सुक्ष्म वतन में रहने वाला वहां फेर कथा कौन सी सुनाई यह साब बाते बाप बैठ समझाते हैं वास्तों में तुमको अमर कथा सुनाकर अमर लोक में मैं ले जाने आया हूं मुरुत्यु लोक से अमर लोक में मैं ले जाता हूं बाकी सुक्ष्म वतन में पार्वती ने क्या दोश किया जो आकर उनको कथा सुनाईंगे अभी तुम समझते हो, हम नरसे नारायन, नारी से लक्षमी बनते हैं यहा है अमर लोक में जाने के लिए सच्ची सत्यन नारायन की कथा, तीजरी की कथा तुम आत्माओं को अब ज्यान का तीसरा नेत्र मिला है बाप समझाते हैं, तुम ही गुलगुल पुज्य थे, फिर 84 जन्मों के बाद तुम ही पुजारी बने हो, इसलिए गाया हुआ है, आपे ही पुज्य, आपे ही पुज्यारी बाप कहते हैं, मैं तो सदैव पुज्य हूँ, तुमको आकर पुजारी से पुज्य बनाता हूँ कहते हैं, हे राम, आकर हमको पावन बनाओ, सब भक्त पुकाषते हैं, आत्मा पुकाषती है न, हे पतित पावन अभी तुम समझते हो, कि गीता कोई कृष्ण ने नहीं सुनाई है, पावन बनाने वाला एक ही परमपता परमात्मा है, एक ही राम तो बाप समझाते हैं, कि ओपिन्यन लेते रहो, कि इश्वर सर्वव्यापी नहीं है गीता का भगवान शिव है, न की कृष्ण पहले तो पूछो, भगवान किसको कहा जाता है, निराकार को या साकार को कृष्ण तो है साकार, शिव है निराकार, वह सिर्फ इस तन का लोन लेता है, बाकी माता के गर्भ से जनम नहीं लेते हैं पहले नंबर गर्भ में आने वाली है कृष्ण की आत्मा ब्रह्मा, विश्णू, शंकर भी सुक्ष्म शरीर धारी है शिव को शरीर नहीं है, यहां इस लोक में स्थूल शरीर है बाप की महिमा है, पतित पावन सर्व का सदकती दाता सर्व का लिबरेटर दुख हरता सुख करता अच्छा, सुख कहां हो सकता है? सुख मिलेगा दूसरे जनम में जब रावन की दुनिया खतम हो, स्वर्ग की स्थापना हो जाएगी अच्छा, लिबरेट किस से करते हैं? रावन के दुख से यह तो दुख धाम है न? अच्छा, फिर गाइड भी बनते हैं यह शरीर तो यहां ही खतम हो जाते हैं बाकी आत्मों को ले जाते हैं सब को दुख से छुडाए, पवित्र बनाए, घर ले जाते हैं जब शादी कर आते हैं, तो पहले होता है पती पीछे होती है ब्राइड, फिर बारात होती है अब तुम्हारी माला भी ऐसी ही है उपर में है शेवबाबा फूल पहले फूल को नमस्कार करेंगे फिर युगलदाना ब्रहमा सरस्वती फिर हो तुम जो बाबा के मददगार बच्चे हो फूल श्य बाबा की याद से ही सूर्य वम्शी विश्नु की माला बनी है ब्रहमा सरस्वती सो लक्ष्मी नारायन बनते हैं देवता, श्यत्रिय, फिर शुद्र से भ्रामन बन यह नौलिज लेकर लक्ष्मी नारायन बनते हैं यह माला उन्हों की बनी हुई है यह ब्रहमा सरस्वती ही राजा रानी बनेंगे उन्होंने मेहनत की है तुम पूजे जाते हैं कोई को पता नहीं है कि माला क्या चीज है ऐसे ही माला फेरते राते हैं 16108 की भी माला होती है बड़े बड़े मंदिरों में रखी जाती है फिर कोई कहां से खिंचेगा, कोई कहां से बाबा बॉम्बे में लक्ष्मी नारायन के मंदिर में जाते थे माला जाकर फेरते थे राम राम जबते थे फूल श्य बाबा है न फूल को ही राम राम कहते ही फिर सारी माला पर माथा टेकते हैं ग्यान तो कुछ भी है नहीं पादरी लोग भी हाथ में माला फिरते रहते हैं पूछो किसकी माला फिरते रहते हो कहेंगे क्राइस्ट की याद में माला फिरते हैं उन्हों के बड़े पोप पादरी होते हैं, तो वह फिर पोपों की माला होगी। उन्ह सब के चत्र हैं। पोपों का कितना मान है। उनको खुद पता नहीं है कि क्राइस्ट की आत्मा कहा है। तुम जानते हो कि क्राइस्ट की आत्मा भी अभी बैगर रूप में हैं। तुम भी अभी बैगर to प्रिंस बन रहे हो। भारत ही प्रिंस था, अभी बैगर है। फिर प्रिंस बनते हैं। बनाने वाला है एक रुहानी बाप। बैगर से प्रिंस बनते हो। एक प्रिंस प्रिंसस का कॉलिज भी है। जहां जाकर वह पढ़ते हैं। तुम यहां बढ़कर 21 जन्मों के लिए प्रिंस प्रिंसस स्वर्ग में बनते हो। नौलिज से तुम मनुष्य से देफता बनते हो। अभी तुम समझते हो। जो स्री कृष्न सत्युक का प्रिंस था, 184 जन्मों के बाद बैगर बना है। पांच हजार वर्ष पहले देवी देवताए कितने साहुकार थे। अभी वही कंगाल बैगर बने ही। यह बाते सिर्फ तुम ही सुन सकते हो। भगवान वाच वह सबका फादर है। तुम गौद फादर से सुनते हो। गीता में सिर्फ भूल यह करती है। जो शिव भगवान वाच के बदले कृष्ण भगवान वाच नाम डाल दिया है। इसलिए गाया जाता है जूटी दुनिया। इस समय सारी दुनिया कांटों का जंगल बन गई है। बोंबे में बबुल नाथ का मंदिर है। बाप आकर इन कांटों को फूल बनाते हैं। सब एक दो को कांटा लगाते हैं। अर्थात काम कटारी चलाते हैं। इसलिए इनको कांटों का जंगल कहा जाता है। सत्युको गाडन ओफ अल्ला कहा जाता है। वही फ्लावर्ज कांटे बनते हैं। फिर कांटों से भूल बनते हैं। सत्युक में कभी रावन को नहीं जलाते। रावन पुराना दुश्मन है भारत का। तुम्हारी लडाई है रावन से जिसने आधा कल्प दुख दिया आकरीन बड़ी लडाई भी होगी। सच्चा सच्चा दशरा होना है। रावन राज्य ही खलास होज जाएगा। तुमको फिर सोने के महल मिल जाएंगे। अभी तुम रावन पर जीत पहन स्वर्ग के मालिक बनते हो। बाबा सारे विश्वका राज्य भाग्य देते हैं। इसलिए उनको शेव भोला भंडारी कहते हैं। गणिकाए, अहिल्याए, घुपजाए सबको बाब विश्वका मालिक बनाते हैं। कितना भोला है? आते भी पतित दुनिया में, पतित शरीर में हैं। बाकी जो स्वर्ग के लायक नहीं हैं, वह विकारों को छोड नहीं सकते बाब कहते हैं, बच्चे, अभी यह अंतिम जनम तुम पावन बनों। यह विकार पोईजन हैं, जो तुमको आदी मध्य अंत दुखी बनाते हैं। क्या तुम यह एक अंतिम जनम इनहें छोड नहीं सकते? मैं तुमको अमृत पिलाए अमर बनाता हूं। फिर भी तुम पवित्र नहीं बनते हो। विकारों बिगर, सिगरेट बिगर, शराब बिगर रह नहीं सकते हो। मैं बेहद का बाब कहता हूं। तुम एक जनम पवित्र बनो तो मैं स्वर्ग का मालिक बनाऊंगा। तुम जनते हो, बाप आया ही है सारी दुनिया को दुख से इलिबरेट कर सुकधाम, शांती धाम में ले चलने। अभी सब धर्मों का विनाश हो जाएगा। एक आदी सनातन देवी देवताधरम की स्थापना होती है। ग्रंथ में भी परंपिता परमात्मा को अकाल मूर्थ कहते हैं। बाप है माहाकाल, बहकाल तो एक दो को ले जाएंगे, मैं तो सब आत्माउं को ले जाऊंगा। इसलिए माहाकाल कहते हैं। अच्छा, मीठे मीठे, सिखे लदे बच्चों प्रती, मात पता, बाप दाडा का याद प्यार और गुद मॉनिंग, रुहानी बाप की, रुहानी बच्चों को नमस्ते। धारना के लिए मुख्यसार, पहला, इस अंतिम जनम में ज्यानामरत पीकर अमर बनना है। स्वयम को स्वर्ग में चलनी के लायक बनाना है। बूरी आधतों को छोड़ देना है। दूसरा, अभी पढ़ाई पढ़कर 21 जनमों के लिए स्वर्ग के प्रिंस प्रिंसेज बनना है। सची सची सत्यन नारायन की कथा सुन, नर से नारायन बनने का पुर्शार्थ करना है। वर्दान एक सेकेंड में द्रड संकल्प से स्वयम का व विश्व का परिवर्तन करने वाले रूहानी जादोगर भव। जैसे जादोगर थोड़े समय में बहुत विचित्र खेल दिखाते हैं। वैसे आप रूहानी जादोगर अपनी रूहानियत की शक्ती से सारे विश्व को परिवर्तन में लाने वाले हो। कंगाल को डबल ताजधारी बनाने वाले हो। सवयम को बदलने के लिए सिरफ एक सेकंड का द्रड संकल्प धारन करते हो। कि मैं आत्मा हूँ और विश्व को बदलने के लिए सवयम को विश्व के आधार मोषत, उद्धार मोषत समझ कर विश्व परिवर्तन के कार्य में सदा ततपर रहते हो। इसलिए सबसे बड़े रुहानी जादोगर आप हो स्लोगन जो स्वराज्य अधीकारी आत्माएं हैं, वे कभी पर आधीन नहीं हो सकती ओम शंति क्लिक फॉर पीस्फूल लाइ